कोरोना और भूकंप लोगों को डरा रहा है। ROHTAK वासी जरा भूकंप से सावधान हो जाएं, क्योंकि भूकंप काफी खतरनाक साबित हो सकता है। और ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, एक रिपोर्ट आपको हम दिखाते हैं, आप खुद समझ जाएंगे।
ROHTAK वासियों ध्यान से सुनो, भूकंप से फिर से कांपेगा ROHTAK. भूकंप के लिए संवेदनशील क्षेत्र है ROHTAK. जून में आठ बार कांपी है ROHTAK की धरती। एक तरफ कोरोना का डर सता रहा है तो दूसरी ओर भूकंप दिल दहला रहा है। HARYANA के ROHTAK क्षेत्र में जून के महीने में लोगों ने आठ बार भूकंप के झटके महसूस किए। लगातार आ रहे भूकंप के झटकों से लोगों में दहशत का माहौल है। ये तो सभी जानते हैं कि भूकंप आना प्राकृतिक घटनाक्रम है। धरती के नीचे बनी प्लेटों के खिसकने से पृथ्वी पर भूकंप की स्थिति पैदा होती है। भूकंप कब आएगा और कितना तीव्र, ये भविष्यवाणी अब तक भूवैज्ञानिक भी नहीं कर पाए हैं। लेकिन आप भूकंप से बचने के लिए हमेशा तैयार रहें। आपको बता दें कि अगर भूकंप की गति पांच तक रहती है तो भूकंप नुकसान नहीं करता है और पांच से ज्यादा तीव्र गति का आएगा तो उसमें नुकसान की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। ROHTAK क्षेत्र भूकंप के लिहाज से संवेदनशील क्षेत्रों में माना जाता है।
पृथ्वी का धरातल का अचानक से कांप जाना ही हमारा क्या भूकंप कहलाता है। और ये भूकंप हमारी पृथ्वी जो है, हमारी जो क्रस्ट है वो प्लेटों से बनी हुई है और ये प्लेट जब मूव करती हैं, धीरे धीरे मूव करते हुए जब ये आपस में टकराती हैं तो उस टकराव से जो एनर्जी रिलीज़ होती है उसी से हमारी जो धरातल है, हमारी पृथ्वी है, वो एकदम से हिल जाती है, कांप जाती है। उसी को ही हम भूकंप कहते हैं।
कोरोना महामारी के दौर में आए दिन भूकंप के झटकों ने ROHTAK वासियों की नींद उड़ा दी है। आए दिन डर लगता है कि कहीं कोई बड़ा झटका आ गया तो ये जानलेवा साबित हो सकता है।
भूकंप तो पिछले आठ दस दिन से लगातार आ रहा है और आज भी हमें झटके महसूस हुए हैं भूकंप के, और इससे ये लग रहा है कि कहीं कोई ज़्यादा बड़ा झटका ना आ जाए और पब्लिक में इसमें बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं वो है दहशत बनी हुई है पब्लिक में इसकी भूकंप की। और प्रशासन से हमारी यही गुहार है कि है ना वो लोगों को दिशा निर्देश दें, सावधानी बरतने की कि कैसे बचा जा सकता है।
भूकंप का डर लोगों के दिलों में इस कदर घर कर गया कि अब लोग प्रशासन से भूकंप से बचने के तरीकों की मांग कर रहे हैं। ये तरीके कितने कारगर साबित होंगे ये तो खैर वक्त ही बताएगा, लेकिन आप भी सतर्क रहें और सुरक्षित रहें। Janta TV के लिए ROHTAK से संजय कुमार की रिपोर्ट।